गुल बकावली एक चमतकारिक औसधी पौधा है इसका फूल आखों से सम्बंधित समस्त प्रकार के रोगों की अचुक औसधी है गुल बकावली के फूल के बिशय में अनेको पौराडिक कहानिया तथा दंत कथाएं प्रसिद हैं प्राचीन समय में गुल बकावली का पोधा गीने चुने इस्थानों पर ही पाया जाता था जिसे प्राप्त करना बहुत ही कठीन कारे था परंतु प्राचीनतम कथाओं के अंसार आँखों की खोई हुई रोसनी को पुनफ प्राप्त करने के उद्देश से गुल बकावली का फूल प्राप्त करने का जिक्र मिलता है गुल बकावली को आईरुएद में आँखों के लिए अमरिद के समान बताया गया है प्राचीन काल से ही गुल बकावली के फूलों का अर्क मोतिया बिंद के बिमारी को ठीक करने के काम में लिया जाता है गुल बकावली के पौधे हल्दी के पौधों के समान दिखाई देते हैं इसका पौधा मध्य परदेश तथा 36 गड़ की अनेक इस्थानों पर पाया जाता है यह दलदल यह नमी युक्त भूमी में अधिकांस्ता पाया जाता है इसके फूल सफेद रंग के बहुत ही खुबसूरत गुच्छों में आते हैं इन ही फूलों से एक विशेश प्रकार का अर्क बनाया जाता है जो आखों के लिए अमरित के समान होता है गुल्बकावली का अर्क एक एक भुंद यदि आखों में नित्य डाला जाए तो आखों से सम्बंदित, समस्ट प्रकार के रोग कुछ ही दिनों में समाप्त हो जाते हैं इसके नीमित प्रयोग से आखों का चस्मा भी कुछ ही दिनों में उतर जाता है गुल्ब कावली का आर्क, मोतिया बिंद, आखों की कमजोरी, आखों की लाली तथा सूजन को जर से समाप्त करने में पूर्टा समर्थ होता है